सबसे पहले जाने इत्र क्यूं है महात्वपून जब भी हम लोगों से मिलते हैं तो उनसे मिलते वक्त हमें हर तरह से खुद को स्याख सुत्रा और खुश्पूदार दिखाने में खुश ही मिलती है साथी सामने वाले पर भी हमारी पोस्टनालिटी का असर पड़ता है कई बार हमारी खुश्पू से सामने वाले का खराब मूड भी अच्छा हो जाता है ये खुश्पू हमारी पहचान बन जाती है कई बार हमारी खुश्पू से हमें पहचान लेते हैं लोग और वैसे भी सुगंधित वातावरन किसको पसंद नहीं आता इसलिए लोग कोशिश करते हैं कि वो सधा मेहकते रहें कैसे शुरू करें परफ्यूम का बिजनस परफ्यूम हर वर्क का व्यक्ति इस्तेमाल करता है चाहे लड़का हो लड़की, बुड़ा, जबान यानि कि आपके पास ग्राकों की पूरी रेंज मौजूद है परफ्यूम का बिजनस काफी फायदे मन बिजनस है अगर आप परफ्यूम के बिजनस में उतरना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले परफ्यूम की पूरी जानकारी होनी चाहिए परफ्यूम क्या होता है, कैसे बनता है, कैसे बिकता है, कैसे उसे रखा जाता है अगर आपके पास इन सारे सवालों के जवाब हैं तो फिर आप आसानी से इस बिजनस में सफल बन सकते हैं पर्फियूम कितने प्रकार के होते हैं जान लिजिए बाजार में पर्फियूम की अच्छी खासी केटेगरी उपलब्ध है किसी में आपको तेज खुश्बू मिलती है तो किसी में हलकी इसलिए आपको पहले ये सोचना होगा कि आपको कैसा पर्फियूम बनाना है इसके लिए आपको इसके सारे प्रकारों के बारे में पता होना चाहिए पार्फर्म पार्फर्म का मतलब हिंदी में शुद इत्र से होता है इस तरह का पर्फियूम काफी तेज खुश्बू वाला होता है इसमें अलकोहल की मात्रा काफी कम होती है योडे पार्फियूम दूसरे टाइप का पर्फियूम है जो बाजार में बिगता है इसकी कीमत पर्फियूम प्रकार के पर्फियूम से कम होती है और इसकी खुश्बू भी बहुत जादा देस नहीं होती योडे कॉलोन इस तरह के पर्फियूम में भी खुश्बू काफी मध्यम होती है और ये पर्फियूम सस्ता भी होता है इस तरह के पर्फियूम में सिर्फ दो प्रतेशत फ्रेग्रेंस कंसेंट्रेशन डाला जाता है इसलिए ये लंबे समय तक खुश्बू नहीं देता योडे ट्विलेट इस तरह के परफ्यूम में काफी मात्रा में इलकोहॉल मिलाया जाता है साथ ही इसमें फ्रेग्रेंस कंसेंट्रेशन काफी कम मात्रा में होता है जिसके चलते ये परफ्यूम दो से तीन घंटे तक खुश्बू देता है यो फ्रेची ये काफी सस्ते परफ्यूम होते हैं इनमें फ्रेग्रेंस कंसेंट्रेशन सिर्फ एक प्रतीश तक होता है और इसमें अलकोहॉल की मात्रा भी ना के बराबर होती है इसे बनाने में पानी इस्तेवाल किया जाता है दरसल परफ्यूम से मिलने वाली फ्रेग्रेंस को दो कैटगरी में रखा जाता है ये कैटगरी है मेल और फीमेल पुर्शों के लिए अलग तरह से तो वही महिलाओं के लिए अलग तरह से दरसल प्राक्रिती में मिलने वाली बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनकी खुश्बू महिलाओं की तरह सौम में और पूर्शों की तरह मोहक होती है तो परफ्यूम बिजनस में इस बात का ध्यान रखकर ही फ्रेक्रेंस बनाई जाती है तो आप भी जब अपना बिजनस शुरू करें तो ये बातें ध्यान में रखें आपका परफ्यूम तभी बिकेगा जब आपके परफ्यूम की खुश्बू सबसे अलग होगी बिजनस का पहला रूल है कि आपको बाकियों से अलग बनना है तभी आप मारकेट में टिक पाएंगे तो आपको भी अपने परफ्यूम को ऐसी खुश्बू युक्त बनाना है जो पहले बाजार में मौजूद ना हो तभी लोग आपका परफ्यूम खरी देंगे और तभी आपका परफ्यूम बाजार में अपनी नई पहचान बना पाएगा ये याद रखीगा किस बिजनस में ग्राह को हमेशा कुछ नया और कुछ अलग चाहिए कैसे बनाया जाता है परफ्यूम किसी भी परफ्यूम को तीन पार्ट में बाटा गया है टॉप नोट्स, मिडल नोट्स और बेस नोट्स इन तीनों को मिला कर ही एक परफ्यूम की खुछबू तयार की जाती है टॉप नोट वो खुश्बू होती है जो पॉफ्यूम के च्छड़ते ही आपको फील करते हैं और वो जतनी तेजी से नाग पर चड़ती है उतनी ही जल्दी खत्म हो जाती है इसके बाद मिडल नोट्स वाली खुश्बू का असर है जो काफी मद्यम होता है इसका असर चार से पांच खुश्बू तक रहता है और इसके खत्म होते ही बेस्ट नोट्स रह जाता है परफ्यूम बनाने की रेसिपी लेकिन परफ्यूम बनाने के लिए आपको टॉप, मिडल और बेसिक नोट्स के इलावा भी बहुत कुछ चाहिए परफ्यूम बनाने में जोजूबा, स्वीट आलमंड और ग्रेप सीट ओयल का इस्तिमाल होता है तो सबसे पहले आपको इनका इंतजाम करना होगा इसे केरियर रॉय कहा जाता है अब इस ओयल में आपको बेसिक, मिडल और टॉप नोट्स को मिलाना होगा इसके बाद इसमें कुछ ऐसा मिलाया जाता है जो इन सब को साथ में होल्ड कर सके और इसके लिए ही अलकोहल का इस्तिमाल किया जाता है अलकोहल परफ्यूम के नोट्स को डिफ्यूस होने में मदद करता है वोट का इस्तिमाल इसमें जादा होता है क्योंकि वोटका की खुद की कोई खुश्बू नहीं होती अगर आप इस तरह की खुश्बू को सॉलिड रूप देना चाहते हैं जैसा कि कोई लिब बाम या बॉली रोल आन तो उसके लिए आपको इस मिक्स्चर में पिगली हुई बी वैक्स मिलानी पड़ती है पर्फ्यूम बनाते वक्त ध्यान रखें कि आप उनको किसी डार्क ग्लास कंटेनर में ही बनाए क्योंकि पर्फ्यूम को लाइट में बचाना बहुत जरूरी होता है लाइट या सूरज की रोशनी में आते ही पर्फ्यूम उड़ जाता है अगर आप किसी फूल, पत्ती या हर्ब्स की खुश्बू वाला पर्फ्यूम बनाना चाहते हैं तो कोशिश करें कि फूलों के पत्ते ठीक से सूख चुके हों गलती से भी फूल का कोई ऐसा पार्ट उसमें ना डालें जिसमें या तो खुश्बू ना हो या फिर उसकी खुश्बू बेकार हो पर्फ्यूम की केमत पर्फ्यूम की एक बूंत की केमत हजारों में होती है अच्छे पर्फ्यूम पांच हजार रुपए एक सो एमल के हिसाब से मिलता है जितना कठिन प्रोसेस उतनी ज़्यादा कीमत ये परफ्यूम की कीमत को आंकने का तरीका है अगर ग्राहा के एक बार आपकी बनाई चादूई खुश्बू का दिवाना हो गया तो फिर आप चाहे तो जो भी कीमत मांगे वो चुकाएगा ही चुकाएगा